पूरी टैली हमें बताएंगी इस वक्त झारखंड और खासकर महाराष्ट्र से क्या क्या रही। आंचल, ओवर टू you.
शुक्रिया अशोक जी और साथ ही रीमा। और साफ तौर पर यह कहा जाता है कि यह वक्त अदब से पेशा, वक्त बदलते देर नहीं लगती। और झारखंड विधानसभा चुनाव की जो तस्वीर और तदबीर है ये यही इशारा कर रही है। आप देख सकते हैं कि इस वक्त BJP जो इक्यासी सीटों के रुझान सामने जो जल्दी नतीजों में तब्दील होंगे उसमें अट्ठाईस सीटें आजसू के पास छह। हालांकि झारखंड मुक्ति मोर्चा जिसके परिवारवाद की लड़ाई विधानसभा से सड़क पर आई पंद्रह सीटों पर, कांग्रेस सात, आरजेडी एक पर सिमटती हुई और अदर्स के खाते में तीन। और साफ तौर पर लब्बोलुबाब यही समझ में आ रहा है कि जिस तरह से सोरेन वर्सेस सोरेन का एक झगड़ा, उसका असर इस वक्त के रुझानों में साफ तौर पर नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है। आ, अगर हम इनको रीजन वाइज समझने की कोशिश करें झारखंड विधानसभा चुनाव के गणित को, तो ये कोल्हान का क्षेत्र है जहां BJP तीन, आजसू भी खाता नहीं खोल पाई है, झारखंड मुक्ति मोर्चा के पास दो, कांग्रेस आरजेडी शून्य और अदर्स के आ, खाते में एक। और कोल्हान की बात की जाती है तो कोल्हान टाइगर वर्सेस टाइगर भी हम मान सकते हैं इस बार। अगर हम अगला रीजन को देखें तो यह है उत्तरी छोटा नागपुर, जहां BJP के पास तेरह, आजसू के पास चार, झारखंड मुक्ति मोर्चा चार, कांग्रेस की दो, आरजेडी एक। और जब हम बात करते हैं उत्तरी छोटा नागपुर की तो ये BJP के लिए अहम गढ़ है, तो क्या इसे भेदने में कामयाब होगी इंडी गठबंधन, ये बड़ा सवाल है। उत्तरी छोटा नागपुर के बाद हम रुख करेंगे दक्षिणी छोटा नागपुर की तरफ, जहां पर हम ये समझ सकते हैं। चलिए पहले पलामू का जिक्र कर लेते हैं। तो अगर हम पलामू की यहाँ पर बात करते हैं, पांच विधानसभा क्षेत्र यहाँ पर आते हैं और उस लिहाज से BJP दो, आजसू शून्य, झारखंड मुक्ति मोर्चा क्योंकि लगातार उसको अपनी सियासी जमीन बचानी है और करो या मरो की स्थिति है झारखंड मुक्ति मोर्चा के लिए यहाँ। कांग्रेस एक, आरजेडी खाता नहीं खोल पाई और अदर्स के लिए भी यहाँ स्थिति लगभग सेम ही नजर आ रही है। हमने जिक्र किया था उत्तरी छोटा नागपुर का संथाल परगना, जो लगातार ये कहा जाता है कि भाई अगर मुख्यमंत्री बनता है झारखंड में तो संथाल से आना तय माना जाता है, लेकिन यहाँ पर भी अगर आप देखें तो BJP कई टक्कर देती हुई नौ सीटें, आजसू यहाँ पर भी खाता नहीं अभी खोल पाई है, झारखंड मुक्ति मोर्चा छह, कांग्रेस की अगर बात किया तो यहाँ पर तीन, आरजेडी। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह कि कई दावे, वादे, बयानबाजी चली, लेकिन बयानबाजी से नतीजे नहीं आते हैं, नतीजे आते हैं काम से। और क्या जनता इस बार मुद्दों पर वोट कर रही है, ये इससे कुछ ना कुछ तस्वीर साफ होती हुई। दक्षिण छोटा नागपुर, जहां पर राहुल गांधी ने कई ताबड़तोड़ रैलियां की और कोशिश की कि दो हज़ार के विधानसभा चुनाव के बाद हमने देखा कि ये BJP का गढ़ था, लेकिन अब क्या इसे भेदने में कामयाब होगी इंडी गठबंधन। यहां पर BJP के पास एक, वहां कांग्रेस यहां पर बढ़त बनाती हुई तीन, झारखंड मुक्ति मोर्चा का यहां खाता भी नहीं खुला है। तो कई सीटों पर यहां पर परिवार बनाम परिवार की लड़ाई है और उस लिहाज से आप देखिए कि क्या गुरुजी के गुर उनके अपने बच्चों के काम आते हैं या नहीं। अब अनुसूचित जाति की सीटों पर भी एक नजर डालते हैं तो नौ सीटें हैं अगर हम पूरा देखें तो इसमें BJP के पास दो, झारखंड मुक्ति मोर्चा के पास तीन, आजसू यहां पर भी अभी शून्य पर, कांग्रेस का भी खाता खुलता हुआ नहीं, वहीं आरजेडी के पास भी एक और अदर्स के खाते में अभी कुछ भी नहीं है।
तो सबसे अहम यहाँ पर यह है कि झारखंड विधानसभा चुनाव की अगर हम तस्वीर को देखिए, अनुसूचित जनजाति की सीटें हैं, ठीक है, क्योंकि ये बहुत अहम हो जाता है जब हम बात करते हैं झारखंड की, क्योंकि झारखंड के लिए ये आदिवासी बहुल इलाका है और लगातार ये कहा जाता है कि भाई वो चुनाव चिन्ह देकर वोट करते हैं, पर क्या चुनाव चिन्ह देकर वोट किया जाएगा? ये तमाम जो बड़ी बातें इस बार रैलियों में की गई और जो बड़े वादे किए उस पर जनता अपना आदेश देगी, इस पर तस्वीर कुछ ही देर में साफ होगी। Over to you.
आपने इतना पूरा टैली के जरिए समझाया।